नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Guru यूट्यूब चैनल पर। आज हम Clarex Plus Cream के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Clarex Plus Cream का मुख्यतः उपयोग फंगल इंफेक्शन की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस क्रीम के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह क्रीम कैसे काम करती है, कहाँ इस्तेमाल होती है, इस क्रीम के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस क्रीम से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखें। कंसेप्ट फार्मास्यूटिकल कंपनी की 15 ग्राम की यह क्रीम आपको सत्तावन रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी। बात करते हैं इस क्रीम में मौजूद कंटेंट के बारे में। Clarex Plus Cream में terbinafine one percent, clobetasol zero point zero five percent, ofloxacin zero point seventy five percent और ओर्निडाजोल टू परसेंट यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद टर्बिनाफाइन यह एक एंटी फंगल दवा है जो फंगी या फिर कवक को खुद के लिए सुरक्षा कवच बनाने से रोककर उन्हें बढ़ने से रोकता है। और क्लोबेटासोल यह एक स्टेरॉयड दवा है। यह कुछ केमिकल मैसेंजर के उत्पादन को ब्लॉक करता है जो त्वचा में लालपन, सूजन और खुजली का कारण बनते हैं। और साथ ही ओफ्लॉक्सासिन यह एक एंटीबायोटिक दवा है जो बैक्टीरिया के प्रजनन और बैक्टीरिया को खुद की मरम्मत करने से रोककर उन्हें खत्म करता है। और ओर्निडाजोल यह भी एक एंटीबायोटिक दवा है जो डीएनए को नुकसान पहुंचाकर बैक्टीरिया के अलावा अन्य संक्रामक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को खत्म करता है। बात करते हैं इस क्रीम के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग सोराइसिस, एक्जिमा, जॉक खुजली, दाद खाज खुजली, लाइकेन प्लेनस, नाखून में कवक या फिर फंगल इंफेक्शन होना और साथ ही सिर और दाढ़ी की त्वचा में दाद होना और यूरिन इन्फेक्शन होने की समस्या और साथ ही डर्मेटाइटिस और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की समस्या, फंगल इंफेक्शन, एथलीट फुट और साथ ही Skin Infection की समस्या, इन सभी समस्या में डॉक्टर इस क्रीम का इस्तेमाल करते हैं। बात करते हैं इस क्रीम से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपको इस क्रीम में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट्स महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस क्रीम से आपको त्वचा का छिलना, त्वचा का पतला होना, इस्तेमाल वाली जगह पर रिएक्शन होना, यह साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं इस क्रीम को इस्तेमाल करने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस क्रीम में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस क्रीम का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें ताकि आपको ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि इस क्रीम का इस्तेमाल गर्भवती महिला या फिर स्तनपान करने वाली महिला को करना हो तो गायनाकोलॉजिस्ट की सलाह ज़रूर ले, उसके बाद ही इस क्रीम का इस्तेमाल करें। और साथ ही क्रीम लगाने से पहले और बाद में साबुन से अपने हाथ को धोए और इन्फेक्शन को रोकने के लिए हर दिन साफ कपड़े पहने। बात करते हैं इस क्रीम के इस्तेमाल के सही तरीके के बारे में।
आप अपनी समस्या और एज बताकर इस क्रीम का इस्तेमाल आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ ले। दोस्तों, पहले आप अपने हाथ धोए, उसके बाद प्रभावित क्षेत्र पर इस क्रीम को पर्याप्त मात्रा में लागू करें। उसके बाद Clarex Plus Cream का उपयोग करने के बाद भी अपने हाथों को अच्छे से धोए। यदि इसका इस्तेमाल हाथों के संक्रमण के इलाज के लिए करना है तो हाथ को ना धोए। दोस्तों, अगर आप इस क्रीम से जुड़े और भी कोई जानकारी चाहते हो तो हमें कमेंट करें और अगला वीडियो किस दवा पे होना चाहिए ये भी हमें कमेंट में बताएं। यदि आपको इस video से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और Medical guru चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।